कि आदमी नौजवान हो या मेरी तरह तजुर्बेकार, रात को औरत से झगड़े में कभी नहीं जीत सकता।
न जाने बेचारा कैसे नहाएगा और कैसे धोएगा।
दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे फिल्म shola aur shabnam से जुड़े बहुत सारे unknown facts और इसके boxoffice परफॉर्मेंस के बारे में। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को पूरा देखते रहिए।
प्यार के लिए जीना, प्यार के लिए मरना, नफरत करने वाले सीख जाए प्यार करना।
Shola aur shabnam एक रोमांटिक एक्शन ड्रामा फिल्म थी। इसको रिलीज किया गया था 23 जनवरी 1992 को। इस फिल्म में हमें नजर आए थे Govinda, divya bharti, Gulshan Grover, Mohnish Behl, Anupam Kher और राजा बुलेंदा। इस फिल्म को डायरेक्ट किया था बॉलीवुड के जाने माने डायरेक्टर डेविड धवन ने। डेविड धवन ने अपने पूरे फिल्मी करियर में टोटल 17 फिल्मों में Govinda के साथ काम किया है और फिल्म shola aur shabnam डेविड धवन और Govinda के साथ में आई तीसरी फिल्म थी। इसके पहले वो सन 1989 में आई फिल्म ताकतवर में और सन 1990 में आई फिल्म स्वर्ग में एक साथ काम कर चुके थे। इस फिल्म को प्रोड्यूस किया था बॉलीवुड के जाने माने प्रोड्यूसर पहलाज निहलानी ने। पहलाज निहलानी की फिल्मों से बॉलीवुड के काफी सारे एक्टर्स ने अपना डेब्यू किया था, जैसे Govinda ने पहलाज निहलानी की सन 1986 में आई फिल्म इल्जाम से अपना बॉलीवुड में डेब्यू किया था। हालांकि Govinda ने सबसे पहले फिल्म तन बदन को साइन किया था, लेकिन ये फिल्म थोड़ी डिले हो गई और इसके पैरेलली उन्होंने और एक फिल्म लव 86 की शूटिंग भी स्टार्ट कर दी थी। लेकिन बॉलीवुड में Govinda की सबसे पहली फिल्म इल्जाम ही रिलीज हुई थी और पहलाज निहलानी की सन 1987 में आई फिल्म आग ही आग से चंकी पांडे ने भी बॉलीवुड में अपना डेब्यू किया था। Shola aur shabnam को लिखा था अनीस बाजमी ने और फिल्म में म्यूजिक दिया था बप्पी लहरी ने। टोटल 5 गाने इस फिल्म में रखे गए थे। फिल्म का म्यूजिक अच्छा था और लोगों के द्वारा उस टाइम पर काफी पसंद किया गया था। फिल्म के कुछ पॉपुलर गानों में से गाने थे tu pagal premi awara, तेरे मेरे प्यार में, जाने दे जाने दे मुझे जाने दे, बोले बोले दिल मेरा बोले और गोरी गोरी। गानों के लिरिक्स लिखे थे अनजान ने और फिल्म का एक गाना tu pagal premi awara, ये गाना उस टाइम पर बहुत ही ज्यादा पॉपुलर हुआ था।
तू जीती मैं तेरे प्यार से हारा, लौट के वापस आ जाए।
अब बात करते हैं इस फिल्म के budget और boxoffice collection के बारे में। तो इस फिल्म का budget 2 करोड़ 90 लाख रुपए रखा गया था और इस फिल्म में इंडिया में लगभग 6 करोड़ रुपए और वर्ल्ड वाइड में इसने कलेक्शन किया था लगभग 10 करोड़ 70 लाख रुपए और ये एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई थी। और सन 1992 में चौथे नंबर पर सबसे ज्यादा पैसा कमाने वाली फिल्म बन गई थी। सन 1992 में पहले नंबर पर फिल्म थी बेटा, दूसरे नंबर पर फिल्म थी deewana, तीसरे नंबर पर फिल्म थी खुदा गवाह और चौथे नंबर पर फिल्म थी shola aur shabnam और पांचवें नंबर पर फिल्म थी तहलका।
दो घंटे पैंतालीस मिनट के इस फिल्म को 6.5 आउट ऑफ 10 IMDb rating मिली हुई है। तो अब बात करते हैं इस फिल्म से जुड़े बहुत सारे unknown facts के बारे में। फैक्ट नंबर एक, फिल्म के प्रोड्यूसर पहलाज निहलानी इस फिल्म का टाइटल सबसे पहले खिलाड़ी रखने वाले थे, लेकिन खिलाड़ी टाइटल के राइट्स वीनस कंपनी ने पहले ही अपने नाम रजिस्टर कर लिए थे, जिस वजह से पहलाज निहलानी को इस फिल्म का टाइटल बदलकर shola aur shabnam रखना पड़ा था। और यहाँ पर गौर करने वाली बात है कि फिल्म shola aur shabnam का म्यूजिक भी वीनस म्यूजिक लेबल के अंदर ही रिलीज किया गया था। एक्चुअली अस्सी के दशक में गणेश जैन और रतन जैन ने वीनस कंपनी की स्थापना की थी और उस टाइम पर इस कंपनी में वीडियो कैसेट मैन्युफैक्चरिंग किया जाता था, लेकिन बाद में उन्नीस सौ बयानवे में गणेश जैन और रतन जैन ने इस कंपनी को एक्सटेंड करने का स्टार्ट किया और वीडियो कैसेट मैन्युफैक्चरिंग के अलावा फिल्मों को भी प्रोड्यूस करना स्टार्ट कर दिया था। और वीनस कंपनी ने सन उन्नीस सौ बयानवे में अक्षय कुमार और अब्बास मस्तान की फिल्म खिलाड़ी को प्रोड्यूस किया था। फैक्ट नंबर दो, इस फिल्म में अनुपम खेर द्वारा निभाए गए कैरेक्टर I am लाठी को लोगों के द्वारा बहुत ज़्यादा पसंद किया गया था और इस फिल्म में अनुपम खेर को पूरा टकला नहीं दिखाया गया था, उनके सिर के पीछे कुछ कुछ बाल रखे गए थे। लेकिन फिल्म के कुछ सीन शूट होने जाने के बाद अनुपम खेर ने अपने पूरे सर के बाल को शेव कर लिया था और अनुपम खेर की इस बात से पहलाज निहलानी काफ़ी नाराज हो गए थे। उन्होंने अनुपम खेर को बोला कि इससे फिल्म की कंटिन्यूटी में बहुत ज़्यादा फर्क पड़ेगा, तो अनुपम खेर ने बोला कि वो फिल्म में कुछ सीन कैप पहनकर शूट कर लेंगे जिसके उनके बालों का किसी को पता नहीं चलेगा। लेकिन पहलाज निहलानी अनुपम खेर के इस बात से बहुत ज़्यादा खुश नहीं थे। कोई और दूसरा रास्ता नहीं होने के कारण फिल्म में अनुपम खेर के बहुत सारे सीन कैप पहनकर शूट किए गए थे और फिल्म में अनुपम खेर श्रीदेवी के बहुत बड़े फैन दिखाए जाते हैं। एक्चुअली रियल लाइफ में अनुपम खेर और श्रीदेवी अच्छे दोस्त थे और इन दोनों ने काफ़ी सारी फिल्मों में एक साथ काम किया था।
लगता है तुम्हारे लिए मुझे इनकी कुर्बानी देनी ही पड़ेगी।
फैक्ट नंबर तीन, इस फिल्म में लीड एक्टर्स का रोल सबसे पहले करिश्मा कपूर को ऑफर हुआ था, लेकिन किसी कारण से वो इस फिल्म में काम नहीं कर पाई थी। उनके बाद इस रोल के लिए जूही चावला को भी अप्रोच किया गया था, लेकिन Govinda उस टाइम पर जूही चावला के साथ बहुत सारी फिल्मों में काम कर चुके थे, जैसे स्वर्ग, राधा का संगम, कर चुकाना है, भाग्यवान और भाभी। तो Govinda ने इस फिल्म के प्रोड्यूसर से divya bharti के इस फिल्म में काम करने के लिए बात की थी और Govinda के थ्रू ही फिल्म shola aur shabnam के सेट पर divya bharti पहली बार फिल्म प्रोड्यूसर साजिद नाडियाडवाला से मिली थी और बाद में divya bharti और साजिद नाडियाडवाला ने 10 मई उन्नीस सौ बयानवे को बड़े ही गुप्त तरीके से अपने हेयर ड्रेसर संध्या और संध्या के हस्बैंड और एक काजी के सामने साजिद नाडियाडवाला की तुलसी बिल्डिंग में शादी की थी। लेकिन इसके लगभग 10 महीने बाद ही 5 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को इसी तुलसी बिल्डिंग अपार्टमेंट के सिक्स फ्लोर से गिरने के बाद divya bharti की डेथ हो गई थी।
फैक्ट नंबर चार, पहलाज निहलानी चाहते थे कि फिल्म shola aur shabnam divya bharti की बॉलीवुड में पहली डेब्यू फिल्म बने और पहलाज निहलानी की इस बात के लिए फिल्म विश्वात्मा के डायरेक्टर राजीव राय को भी तैयार किए थे, लेकिन उस टाइम पर सेंसर बोर्ड की कुछ प्रॉब्लम के कारण फिल्म shola aur shabnam रिलीज होने में थोड़ी डिले हो गई थी, जिस वजह से विश्वात्मा उनकी बॉलीवुड में पहली डेब्यू फिल्म बन गई थी। और फिल्म shola aur shabnam में divya bharti के कैरेक्टर का नाम उनका रियल नाम रखा गया था। और सन उन्नीस सौ बानवे और तिरानवे के बीच divya bharti ने टोटल सत्रह फिल्मों में काम किया था, जिनमें चौदह हिंदी फिल्में थी और तीन तेलुगु फिल्में थी और ये उस टाइम पर अपने आप में ही एक रिकॉर्ड था। divya bharti ने अपनी मैक्सिमम फिल्मों में टीनेजर होने के बावजूद भी अडल्ट रोल प्ले किए थे।
जुल्फों के नीचे छुपा लूंगी, पलकों में तुझको बसा लूंगी।
फैक्ट नंबर पाँच, फिल्म shola aur shabnam की शूटिंग जब ऊटी में चल रही थी तो उस टाइम पर मोहनीश बहल की मां नूतन की डेथ हो जाने के कारण उन्हें फिल्म की शूटिंग बीच में ही छोड़कर ही वापस जाना पड़ा था और बाद मोहनीश बहल के वापस आने पर उनके बाकी के सीन को शूट किया गया था। फैक्ट नंबर छः, इस फिल्म में टोटल पांच गाने रखे गए थे जिनको अलग-अलग छह मेल सिंगर्स ने गाया था, जैसे जाने दे जाने दे अमित कुमार ने, बोले बोले दिल मेरा बोले अजीत भट्टाचार्य ने, tu pagal premi awara शबीश कुमार ने और I love you Devasi Das Gupta और शैलेंद्र सिंह ने गाया था। इसके अलावा फिल्म का एक गाना गोरी गोरी ओ बाकी छोरी Govinda ने खुद गाया था और इनके अलावा divya bharti के लिए कविता कृष्णमूर्ति ने अपनी आवाज़ दी थी।
गोरे गोरे बाकी छोरे शर्मिली और नखरे वाली।
तो दोस्तों, ये बात तो हुई फिल्म shola aur shabnam से जुड़े बहुत सारे unknown facts के बारे में। आपको ये फिल्म कैसे लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल में बने घंटे के बटन को भी दबा दीजिए, जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली नई मूवी के बारे में आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नई मूवी से जुड़े बहुत सारे unknown facts और ऐसे ही रोचक बातों के साथ।
Tu pagal premi awara, दिल तेरी मोहब्बत का मारा।
प्यार के लिए जीना, प्यार के लिए मरना, नफरत करने वाले सीख जाए प्यार कर।
तक याद है?
आज हाथ नहीं पकड़ोगे?
दिल तो बहुत कर रहा है जी।